Welcome to Dream KBC GK. दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका dream KBC GK YouTube channel पे। दोस्तों दोस्तों आप सब लोग कैसे हो? उम्मीद है आप सब लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर बिहार राज्य से संबंधित जनरल नॉलेज के, सामान्य ज्ञान के पूरे 50 क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आए हूँ। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगता है, नॉलेजेबल लगता है, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगता है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK YouTube channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पे नए हो तो दोस्तों आपको नंबर विनती रहेगी, आप नीचे रहे सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो वीडियो अंत तक देखिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना। क्वेश्चन नंबर वन, बिहार दिवस कब मनाया जाता है? बिहार दिवस कब मनाया जाता है? अगर आपको पता हो तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। टोटल 50 क्वेश्चन है, 50 में से कितने क्वेश्चन के आंसर आपके सही होते हैं आपको कमेंट करके हमें बताना है, खुद का नॉलेज चेक करना है। तो कृपया ईमानदारी से अपना टेस्ट दीजिए। तो इस क्वेश्चन का उत्तर है 22 मार्च। हर वर्ष 22 मार्च को बिहार दिवस मनाया जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। Question number two, very very important question है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको पता ही होगा। बिहार की राजधानी कहाँ है? बिहार की राजधानी कौन सा शहर है? अगर आपको पता हो तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। सभी राज्यों की राजधानी आपको पता होना चाहिए और सभी कंट्रीज़ के कैपिटल भी आपको पता होना चाहिए। तो इसका उत्तर है पटना। बिहार की राजधानी पटना है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर थ्री, बिहार का राजकीय भाषा क्या है? बिहार की राजकीय भाषा क्या है? अगर आपको पता हो तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इसका उत्तर है हिंदी व उर्दू। हिंदी और उर्दू है बिहार क्या की राजकीय भाषा। अगला question, question number four, important question है ये, बिहार का राजकीय वृक्ष क्या है? बिहार का राजकीय वृक्ष क्या है? आपको सभी प्रमुख राज्यों के, सभी राज्यों के राजकीय वृक्ष, राजकीय पक्षी, राजकीय पुष्प आपको पता होना चाहिए। ऐसे क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इसका उत्तर है पीपल। तो पीपल का वृक्ष है बिहार का राजकीय वृक्ष। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फाइव, बिहार का राजकीय पुष्प क्या है? बिहार राज्य का राजकीय पुष्प क्या है? इंपॉर्टेंट सवाल है ये, जल्दी से इसका आंसर कमेंट कर दीजिए।
तो इसका उत्तर है गेंदा। तो गेंदा का फूल है बिहार का राजकीय पुष्प। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स, बिहार का राजकीय पशु क्या है? बिहार राज्य का राजकीय पशु क्या है? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। तो इसका उत्तर है बैल। तो बैल है बिहार का राजकीय पशु। अगला question, very very important question है ये और बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बिहार का राजकीय पक्षी क्या है? तो बिहार का राजकीय पक्षी कौन सा है? अगर आपको पता हो तो इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट कीजिए। तो इसका उत्तर है गोरैया। तो गोरैया है बिहार का राजकीय पक्षी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट, बिहार में सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला है। बिहार में सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो इसका उत्तर है पटना है। बिहार में सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला है पटना। अगला question, question number nine, Bihar में सबसे कम जनसंख्या वाला जिला है। बिहार में सबसे कम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो इसका उत्तर है शेखपुरा। तो शेखपुरा है बिहार में सबसे कम जनसंख्या वाला जिला। Next question, question number ten, Bihar में सर्वाधिक वर्षा वाला जिला है। बिहार में सर्वाधिक वर्षा वाला जिला कौन सा है? तो इसका उत्तर है किशनगंज। तो इस किशनगंज जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है बिहार में। Next question, question number eleven, Bihar में सबसे ठंड वाला जिला कौन सा है? बिहार में सबसे ज़्यादा ठंड कौन से जिले में पड़ती है? अगर आपको पता हो तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। तो इसका उत्तर है गया। तो गया में पड़ती है बिहार में सबसे ज़्यादा ठंड। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, मूल रूप से बिहार शब्द का अर्थ है। मूल रूप से बिहार शब्द का अर्थ क्या होता है? तो इसका उत्तर है बौद्ध मठ। तो बौद्ध मठ होता है या बौद्ध विहार होता है मूल रूप से बिहार शब्द का अर्थ। Next question, question number thirteen, Bihar socialist party के संस्थापक कौन थे? बिहार सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक कौन थे? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर जल्दी से कमेंट कर दीजिए। तो इसका उत्तर है जयप्रकाश नारायण। तो जयप्रकाश नारायण थे बिहार सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, बिहार के प्रमुख समाचार पत्र बिहारी के संपादक थे। तो बिहार के प्रमुख समाचार पत्र बिहारी के संपादक कौन थे? तो इसका उत्तर है बाबू महेश्वर प्रसाद। तो बाबू महेश्वर प्रसाद थे बिहार के प्रमुख समाचार पत्र बिहारी के संस्थापक संपादक। अगला question, question number fifteen, important question है ये, बिहार में किसान सभा की स्थापना किनके द्वारा की गई थी? बिहार में किसान सभा की स्थापना किसके द्वारा की गई थी?
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपको पता हो जो जल-, जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। तो इसका होता है सहजानंद सरस्वती। सहजानंद सरस्वती ने बिहार में किसान सभा की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16, अठारह सौ सत्तावन, एटीन फिफ्टी सेवन की क्रांति के बिहार के नेता थे। तो अठारह, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बिहार के नेता कौन थे? तो इसका उत्तर है कुंवर सिंह। तो कुंवर सिंह थे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बिहार के नेता। Next question, question number 17, Bihar में सर्वाधिक लोकप्रिय सुल्तान कौन थे? बिहार में सर्वाधिक लोकप्रिय सुल्तान कौन थे? तो इसका उत्तर है शेरशाह सूरी। तो शेरशाह सूरी थे बिहार में सर्वाधिक लोकप्रिय सुल्तान और शेरशाह सूरी का मकबरा बिहार के सासाराम में है। Next question, question number 18, Bihar के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? बिहार राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? अगर आपको पता हो तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। इसका उत्तर है श्री कृष्ण सिंह। तो श्री कृष्ण सिंह थे बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19, स्वतंत्र भारत में बिहार के प्रथम राज्यपाल कौन थे? स्वतंत्र भारत में बिहार के प्रथम राज्यपाल कौन थे? अगर आपको पता हो तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। तो इसका उत्तर है जयराम दास दौलतराम। तो जयराम दास दौलतराम स्वतंत्र भारत में बिहार के प्रथम राज्यपाल थे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20, बिहार का क्षेत्रफल कितना है? बिहार का क्षेत्रफल कितना है? तो इसका उत्तर चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है बिहार का क्षेत्रफल, ninety four thousand one hundred sixty three kilometre square. Next question, question number 21, Jharkhand किस वर्ष बिहार से अलग हुआ था? झारखंड राज्य किस वर्ष बिहार से अलग हुआ था? सोचिए इसका आंसर। अगर आपको पता हो तो इसका आंसर कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। तो इसका उत्तर है 2000। वर्ष 2000 में झारखंड राज्य बिहार से अलग हुआ था। Next question, question number 22, very very important question है, इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। बिहार की कौन सी भाषा तिरहुत लिपि का प्रयोग करती है? बिहार की कौन सी भाषा तिरहुत लिपि का प्रयोग करती है? अगर आपको पता हो तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट कर दीजिए। तो इसका उत्तर है मैथिली। तो बिहार की मैथिली भाषा है जो तिरहुत लिपि का प्रयोग करती है। ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो बी-, अ, मैथिली भाषा क-, कौन सी लिपि का प्रयोग करती है? तिरहुत लिपि का। Next question, question number 23, Chhath Puja को बिहार में मनाई जान, मनाई जाता है, जाती है, तो वह किस भगवान को समर्पित है? छठ पूजा, अ, बिहार में जो मनाया जाता है, बिहार का सबसे प्रसिद्ध पर्व है छठ पूजा, तो भगवान किस भगवान को समर्पित है? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। तो रवि भगवान, भगवान रवि या सूर्य देव को समर्पित है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, भारतीय संसद में कितने संसद बिहार राज्य का प्रतिनिधित्व करते हैं? भारतीय संसद में कितने संसद बिहार राज्य का प्रतिनिधित्व करते हैं? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। कृपया जल्दी से इसका आंसर कमेंट कर दीजिए। तो इसका सही उत्तर है चालीस। भारत, भारतीय संसद में चालीस सांसद बिहार राज्य का प्रतिनिधित्व करते हैं। दोस्तों, अभी तक आपने हमारा यह वीडियो लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दीजिए और आपके फेसबुक या व्हाट्सअप के स्टडी ग्रुप में इसे शेयर कीजिए ताकि कोई ज़रूरतमंद स्टूडेंट को ये वीडियो हेल्पफुल होगा। और अभी तक आपने हमारा यह channel dream K B C G K YouTube channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पे नए हो तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों हमारी Dream KBC GK का फेसबुक पेज भी है, आप हमारा फेसबुक पे लाइक कर सकते हो, ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। अगर हमारे वीडियो आपको अच्छे लगते हैं, नॉलेजेबल लगते हैं तो अदर सोशल मीडिया साइट पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, बिहार से प्रकाशित होने वाला पहला समाचार पत्र कौन सा था? बिहार से प्रकाशित होने वाला पहला समाचार पत्र कौन सा था? सोचिए इसका आंसर, अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। तो इसका मतलब बिहार बंधु। तो बिहार बंधु जो बिहार से प्रकाशित होने वाला पहला समाचार पत्र था। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, बिहार में सबसे अधिक आबादी वाली जनजाति कौन सी है? सोचिए इसका आंसर, अगर आपको पता हो तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। बिहार में सबसे अधिक आबादी वाली जनजाति कौन सी है? तो इसका उत्तर है संथाल जनजाति। संथाल जनजाति बिहार में सबसे अधिक आबादी वाली जनजाति है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, क्षेत्रफल की दृष्टि दृष्टि से बिहार का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर कमेंट कीजिए। तो इसका उत्तर पश्चिम चंपारण। तो पश्चिम चंपारण क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का सबसे बड़ा जिला है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। Question number twenty eight, very very important question, इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। वैशाली शहर किसकी राजधानी थी? प्राचीन भारत में इतिहास में वैशाली शहर किसकी राजधानी थी? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट कीजिए।
तो इसका होता है लिच्छवी। तो लिच्छवी की राजधानी थी वैशाली शहर। लिच्छवी जो भारत विश्व का पहला एक गणराज्य था। Next question, question number twenty nine, Jayaprakash Narayan को किस वर्ष भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो जयप्रकाश नारायण को किस वर्ष भारत रत्न से, भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो इसका उत्तर उन्नीस सौ निन्यानवे, नाइनटीन नाइन्टी नाइन में जयप्रकाश नारायण को भारत का स-, उत-, भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था जयप्रकाश नारायण को उन्नीस सौ निन्यानवे में। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर थर्टी, किस वर्ष चंपारण में किसानों ने नील की खेती, खेती शर्त, शर्तों के लिए अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। किस वर्ष चंपारण में किसानों ने नील की खेती की शर्तों के लिए अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया था? अगर आपको पता हो तो जिस जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। तो इसका उत्तर उन्नीस सौ चौदह। तो उन्नीस सौ चौदह में चंपारण में किसानों ने नील की खेती की शर्तों के लिए अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया था। तो चंपारण का विद्रोह, जो चंपारण विद्रोह जो गांधी जी द्वारा किया गया, भारत में पहला एक सत्याग्रह था, विद्रोह था। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, बक्सर का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? बक्सर का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। इस क्वेश्चन का उत्तर है सत्रह सौ चौसठ, सेवनटीन सिक्सटी फोर में बक्सर का युद्ध लड़ा गया था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। उन्नीस सौ बाईस में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गया अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? उन्नीस सौ बाईस में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गया अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। अगर आपको पता हो तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। इसका उत्तर है चितरंजन दास। तो चितरंजन दास थे गया अधिवेशन के अध्यक्ष। तो कब आयोजित किया गया था? उन्नीस सौ बाईस में आयोजित किया गया था। कहाँ आयोजित किया गया था? गया में। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, बिहार का डालमिया नगर क्यों प्रसिद्ध है? तो किस लिए प्रसिद्ध है बिहार का डालमिया नगर? अगर आपको पता हो तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। सोचिए इसका आंसर। तो इसका तो सीमेंट उद्योग के लिए प्रसिद्ध है बिहार का डालमिया नगर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान बिहार में क्रांतिकारियों के नेता कौन थे? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान बिहार में क्रांतिकारियों के नेता कौन थे? तो इसको उत्तर बापू बाबू कुंवर सिंह। सही उत्तर है बाबू कुंवर सिंह थे अठारह सौ सत्तावन विद्रोह के दौरान बिहार में क्रांतिकारियों के नेता।
क्वेश्चन रिपीट हो गया है, इसके लिए क्षमा चाहते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। Question number thirty five, very very important question, इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। कई एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है और बार बार पूछा जाता है, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बिहार में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई कितनी है? बिहार में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई कितनी है? अगर आपको पता हो तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। तो इसका उत्तर है चार हज़ार पाँच सौ पंचानवे किलोमीटर है। चार हज़ार पाँच सौ पंचानवे किलो, किलोमीटर है बिहार में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई। अगला question, question number thirty six, Patna विश्वविद्यालय के प्रथम कुलपति कौन थे? पटना विश्वविद्यालय के प्रथम कुलपति कौन थे? इस क्वेश्चन का उत्तर है जे जी जेनिंग्स। जे जी जेनिंग्स थे पटना विश्वविद्यालय के प्रथम कुलपति। अगला question, question number thirty seven, दक्षिण बिहार में उपयोग की जाने वाली पारंपरिक जल संरक्षण सिंचाई प्रणाली क्या थी? दक्षिण बिहार में उपयोग में की जाने वाली पारंपरिक जल संरक्षण सिंचाई प्रणाली क्या थी? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इसका उत्तर है आहार पाइने। तो आहार पाइने जो दक्षिण बिहार में उपयोग की जाने वाली पारंपरिक जल संरक्षण सिंचाई प्रणाली थी। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, किस मगध राजा को सेनिया के नाम से भी जाना जाता था? किस मगध राजा को सेनिया के नाम से भी जाना जाता था? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। तो इसका उत्तर है बिंबिसार। तो बिंबिसार को सेनिया के नाम से भी जाना जाता था। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। Question number thirty nine, Vikramshila Ganga dolphin अभ्यारण्य। विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? बिहार में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपको पता हो तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य बिहार के किस जिले में स्थित है? तो इसका उत्तर है भागलपुर जिले में स्थित है विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी, बिहार में विश्वविद्यालयों की संख्या कितनी है? बिहार में विश्वविद्यालयों की संख्या कितनी है? तो इसका उत्तर है इक्कीस है बिहार में विश्वविद्यालयों की संख्या। अगला question, question number forty one, Patna Bhavani मंदिर की स्थापना किसने की थी? बिहार में पटना भवानी मंदिर की स्थापना किसने की थी? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर जल्दी से कमेंट कीजिए। तो इसका उत्तर भूपेंद्र नाथ दत्त। तो भूपेंद्र नाथ दत्त ने की थी पटना भवानी मंदिर की स्थापना। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो इसका उत्तर है पश्चिमी चंपारण। तो पश्चिमी चंपारण क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का सबसे बड़ा जिला है।
अगला question, question number forty three, Bihar में नमक सत्याग्रह कब प्रारंभ हुआ था? बिहार में नमक सत्याग्रह कब प्रारंभ हुआ था? तो इसका होता है 16 अप्रैल 1930। 16 अप्रैल 1930 में बिहार में नमक सत्याग्रह प्रारंभ हुआ था। Question number forty four, important question है, इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। वर्तमान समय में बिहार विधानसभा के सदस्यों की संख्या कितनी है? कई एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। वर्तमान समय में बिहार विधानसभा के सदस्यों की संख्या कितनी है? तो इसका दो दो सौ बयालीस, दो सौ बयालीस, टू हंड्रेड फोर्टी टू है वर्तमान समय में बिहार विधानसभा के सदस्यों की संख्या। अगला question, question number forty five, Bihar राज्य का प्राचीन नाम क्या था? बिहार राज्य का प्राचीन नाम क्या था? तो इसका उत्तर मगध नाम था। महाभारत काल में प्राचीन भारत में बिहार का राज्य का प्राचीन नाम। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। Question number forty six, Bihar में अनुमंडलों की कुल संख्या कितनी है? बिहार में अनुमंडलों की कुल संख्या कितनी है? इसका आंसर आपको पता होना चाहिए, जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। तो इसका उत्तर है 101 है। तो 101 है बिहार में अनुमंडलों की कुल संख्या। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। Question number forty seven, Bihar का सबसे उत्तरी जिला कौन सा है? बिहार का सबसे उत्तरी जिला कौन सा है? तो इसका उत्तर है पश्चिमी चंपारण। तो पश्चिमी चंपारण है बिहार का सबसे उत्तरी जिला। क्वेश्चन नंबर 48, किसे पटना कलम का अंतिम चित्रकार माना जाता है? किसे पटना कलम का अंतिम चित्रकार माना जाता है? तो इसका उत्तर ईश्वर प्रसाद वर्मा। तो ईश्वर प्रसाद वर्मा को पटना कलम का अंतिम चित्रकार माना जाता है। क्वेश्चन नंबर 49, बिहार का सबसे प्रसिद्ध पर्व कौन सा है? बिहार का सबसे प्रसिद्ध पर्व कौन सा है? अगर आपको पता हो तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। तो इसका उत्तर है छठ पूजा, बिहार का सबसे प्रसिद्ध पर्व है, लो त्योहार है। Question number 50, very very important question है, इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। कई एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है और बार बार पूछा जाता है। बिहार विधानसभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? बिहार विधानसभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? अगर आपको पता हो तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। तो इसका उत्तर है राम दयालु सिंह। तो राम दयालु सिंह थे बिहार विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष। दोस्तों यहाँ पे यह वीडियो समाप्त होता है। अगर इस वीडियो में आपके 50 में से 50 क्वेश्चन के आंसर सही हुए तो आप जीनियस हो, इंटेलिजेंस हो, और अगर 45 क्वेश्चन के आंसर सही होते तो आप एवरेज हो, और उससे उससे कम क्वेश्चन 40 या उससे कम उससे कम क्वेश्चन के आंसर सही होते हैं तो आपको बहुत मेहनत करने की ज़रूरत है। आप ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई कीजिए, जीके की एक लूसेंट जीके की बुक ले लीजिए और उसमें से हर रोज़ 2-3 घंटे पढ़ाई कीजिए और आपका जीके और भी स्ट्रांग हो जाएगा और एग्ज़ाम में अच्छे से अच्छे मार्क्स आएंगे।
और ज़्यादा से ज़्यादा लगन से और निष्ठा से मेहनत कीजिए। Hard work, smart work plus भगवान में श्रद्धा रखिए तो आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। दोस्तों वीडियो यहाँ पे समाप्त होता है। हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, नॉलेजेबल लगा हो, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel dream K B C G K YouTube channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पे नए हो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों हमारे Dream KBC GK का फेसबुक पेज भी है, आप हमारा फेसबुक पेज लाइक कर सकते हो, ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। अगर हमारे वीडियो आपको अच्छे लगते हैं, नॉलेजेबल लगते हैं, हेल्पफुल लगते हैं तो अदर सोशल मीडिया साइट पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हो। तो वीडियो अच्छा लगो तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।